The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। उत्तर प्रदेश में जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले सभी भाई और बहन जिन्होंने अपने सेकंड पेपर के लिए विज्ञान और गणित इस विषय का चुनाव किया है, तो ऐसे सभी अभ्यर्थियों के लिए हम लोग यहाँ पर विज्ञान के 50 नंबरों का प्रैक्टिस सेट लेकर आए हुए हैं। इससे पहले आप लोगों ने जो घटना चक्र के टोटल छः प्रैक्टिस सेट थे उसको सॉल्व कर लिया है। उस बुक में सिर्फ उतने ही प्रैक्टिस सेट थे और आज का जो प्रैक्टिस सेट है ये आपके XEEED PUBLICATION से लिया गया है। तो ये प्रैक्टिस सेट थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है पिछले प्रैक्टिस सेट से, इसमें न्यूमेरिकल भी दिया गया है। थोड़ा इत्मीनान से और ध्यानपूर्वक आपको इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करना है। तो चलिए फटाफट अपने प्रश्नों को देखते हैं और सॉल्व करते हैं आज का अपना प्रैक्टिस सेट। तो जो आपके विज्ञान के प्रश्न हैं वो 51 नंबर से स्टार्ट हैं। तो हमारा जो पहला प्रश्न लिखा गया है उसमें कहा गया है कि चलती हुई मोटर कार के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं, ऐसा विज्ञान के किस नियम के कारण होता है। यहाँ पर एक चीज़ समझ लीजिए, आपको ये ए बी सी डी जो चार विकल्प दिए गए हैं प्रत्येक प्रश्न में ये आपको पढ़ना है। विकल्प पढ़ के कौन सा विकल्प सही होगा इसको कमेंट बॉक्स में लिखते चलना है। अगर आप ना लिखना चाहें तो अपने मन में भी इसका आंसर आप दोहरा सकते हैं। यहाँ पर हम लोग विकल्पों पर चर्चा करने वाले नहीं हैं। जो प्रश्न आपको कठिन लगे उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसको आप डिटेल में जाके कि अपने लूसेंट की बुक हो या अरिहंत की बुक हो, कोई भी बुक आपके पास है उससे आप पढ़ सकते हैं। तो पहले प्रश्न के लिए हमारा विकल्प सी सही रहेगा, ऐसा जड़त्व के नियम के कारण होता है। आगे बढ़ते हैं 52 नंबर पर। जब ध्वनि स्रोत तथा श्रोता के बीच अपेक्षित गति होती है तो श्रोता को ध्वनि की आवृत्ति बदली हुई प्रतीत होती है। इस प्रभाव को हम लोग डॉपलर प्रभाव कहते हैं। ठीक है, अब आपको ये बताना है कि डॉपलर प्रभाव का जो उपयोग है वो कहाँ पर किया जाता है। तो डॉपलर प्रभाव का उपयोग आपका विकल्प एक, दो और तीन ये तीनों सही हैं, यानी कि दिए गए प्रश्न के लिए आपका विकल्प डी सही रहेगा, उपरोक्त में से सभी। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं अब 53 नंबर के प्रश्न पर। प्रायः तेज आंधी आने पर फूस की या टीन की जो हल्की छतें होती हैं वो उड़ जाती हैं, ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा क्यों होता है सबको पता है भैया, ऐसा क्यों होता है। यहाँ पर आपका विकल्प डी जो लिखा गया है, छत के ऊपर बहने वाली उच्च वेग की वायु फूस की सतह पर दाब उत्पन्न कर देती है तथा फूस के नीचे दाब सामान्य रहता है, इसलिए जो छत होती है, जो टीन या टप्पर होते हैं सारे उड़ जाते हैं। विकल्प डी आपका बिल्कुल ही सही है। ठीक है, तो दो अच्छे अच्छे हम हम लोगों को प्रश्न मिले हैं, दो तीन। अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इस प्रैक्टिस सेट में एक दो आपके प्रश्न शिक्षण से भी संबंधित हैं, तो इसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। आपके प्रश्न में शिक्षण आने की उम्मीद ना के बराबर है, लेकिन चलिए दिया गया है तो पढ़ लेते हैं। तो 54 नंबर पर लिखा है, उच्च प्राथमिक स्तर विज्ञान सीखने का अर्थ है।
तो उच्च प्राथमिक स्तर पर जो विज्ञान सीखने का अर्थ होता है वो क्या होता है, ये आपको बताना है और यहाँ पर आपका विकल्प ए बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली क्वेश्चन हम जल्दी जल्दी इसको देख लेते हैं, ये को, कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। कक्षा जो आपके छः सात लिखा है कि विद्यार्थियों को विज्ञान पढ़ाते समय चंद्रकला मैम द्वारा विद्यार्थियों का गति संबंधी उदाहरण देती हैं, उनके द्वारा दिया गया उदाहरण निम्न में से कौन सा गलत है। तो अगर कोई अध्यापक पढ़ा रहा है और गति का उदाहरण देता है तो कौन सा उदाहरण गति का नहीं हो सकता है, दिए गए विकल्पों में से बताना है। तो घड़ी के चलने की जो सुइयां होती हैं वो गति का उदाहरण नहीं है, वो सरल आवर्त गति का उदाहरण है। विकल्प डी हमारा यहाँ पर जो है वो गलत है। 56 नंबर पर चलते हैं, ये भी एक आपका शिक्षण से ही संबंधित प्रश्न है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, हम लोग इसको नहीं पढ़ रहे हैं, आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। उसका दिया गया विकल्प बी यहाँ पर हमारा सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं अपने वास्तविक प्रश्नों पर। तो 57 नंबर में दिया गया है, जब रेफ्रिजरेटर का आविष्कार नहीं हुआ था तो दूध को फटने से बचाने के लिए 2-3 बार उबाला किस कारण से जाता था। तो दूध को फटने से बचाने के लिए हम लोग बार-बार उबालते थे और ऐसा क्यों करते थे यही आपको बताना है। विकल्पों को जरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दूध में एक जीवाणु होता है जिसका नाम होता है लैक्टोबैसिलस, ये अपने आप दूध में उत्पन्न हो जाता है। इस जीवाणु को मारने के लिए हम लोग ये प्रक्रिया करते थे, तो विकल्प सी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, ध्वनि में डॉपलर प्रभाव उत्पन्न होता है, कब उत्पन्न होता है? जब स्रोत तथा श्रोता के बीच कौन सी स्थिति होती है? तो जब स्रोत और श्रोता के बीच में आपकी अपेक्षित गति वाली स्थिति होती है तभी हमारा डॉपलर प्रभाव उत्पन्न होता है। ये अभी आप ऊपर भी पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, ऊष्मागतिक का जो प्रथम नियम है वो किस पर आधारित है? तो 59 नंबर में आपका कौन सा प्रश्न सही होना चाहिए? वो ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है ऊष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है। विकल्प सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही रहेगा। अब 60 नंबर का प्रश्न एक का न्यूमेरिकल है, तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व क्या करेंगे, फार्मूला बता देते हैं। 10 किलोग्राम द्रव्यमान के दो पिंड, दो पिंड हैं, दोनों का द्रव्यमान कितना है, 10 किलोग्राम है, एक दूसरे से 100 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे गए हैं, तो उनके बीच में जो आकर्षण बल लगेगा वो आपको बताना है। तो फार्मूला क्या होता है भैया, F बराबर होता है G, जहाँ पर G सावर्तिक नियतांक होता है, और एम वन गुणे कितना होगा, एम टू बटे आर स्क्वायर. ठीक है, अब G का मान आपको पता होना चाहिए कितना होगा, होना चाहिए। इसमें हम लोग वैल्यू पुट करते हैं, तो वैल्यू जब पुट करेंगे तो G का मान कितना होता है, six point six six point six seven into ten power minus के इलेवन। ठीक है, और ये दो पिंड हैं 10 किलोग्राम के, यानी कि 10 और गुणे 10 करेंगे, नीचे रहेगा आर स्क्वायर, आर की वैल्यू कितनी है 100 सेंटीमीटर, और 100 सेंटीमीटर में 1 मीटर होता है, यानी कि एक गुणे एक, तो कुल मिला के यहाँ दस घात ग्यारह है और ये दो जीरो एक्स्ट्रा है, तो कुल मिला के कितना हो जाएगा दस की घात कितना हो जाएगा, माइनस के नौ, और वो जो आगे वाली वैल्यू आ रही थी वो तो आएगी ही, तो हमारा विकल्प ए यहाँ साठ नंबर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा। ठीक है, आगे वाली वैल्यू तो इतनी ही थी ही और पीछे वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस की पावर माइनस के नाइन न्यूटन हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, फार्मूला देख लेना है और उसमें वैल्यू पुट करके आप तो आंसर निकाल ही सकते हैं ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। बल की प्रब-, जो प्रबलता होती है प्रायः इस किससे नापी जाती है? <clears throat> सॉरी, तो बल की जो प्रबलता होती है वो उसके परिणाम परि, एक मिनट, ये बार बार कुछ डिस्टर्बिंग है, हाँ, तो परिमाण से मापी जाती है। आपका दिया गया विकल्प डी वाला बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, बल की बल की प्रबलता इसके परिमाण से मापी जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। बासठ नंबर के, एक मिनट रुकिए, यहाँ पर कुछ बार बार गलतियाँ हो रही हैं, एक मिनट, हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। सूर्य से दो ग्रहों की औसत दूरियाँ क्रमशः 10 की पावर 11 तथा 10 की पावर 10 मीटर हैं। ग्रहों के आवर्तकालों का अनुपात क्या होगा? तो आप लोगों ने फार्मूला पढ़ा होगा, जो आवर्तकाल होता था टी स्क्वायर, वो किसके समानुपाती होता था, जो दूरियाँ होती थी उसकी घात तीन के समानुपाती होता था। क्योंकि दो आवर्तकाल हैं इसलिए टी वन और इसको आर वन कह लेते हैं। नीचे क्या लिख देंगे, टी टू लिख देते हैं। इसको बराबर का निशान भी लगा सकते हैं, क्योंकि बराबर का निशान लगाएंगे तो एक नियतांक रहेगा और नियतांक ऊपर नीचे दोनों जगह है तो वो अपने आप आराम से कट जाएगा, तो ये आर स्क्वायर हो जाएगा। तो कुछ नहीं करना भैया, यहाँ ऊपर क्या है आर वन की पावर थ्री और सॉरी ऊपर क्या है आर वन की पावर थ्री और नीचे क्या है R one, R one sorry R two की का यहाँ पावर तीन है भैया, तीन रहेगा। जो दूरियाँ होती हैं उस पर घात तीन होती हैं, जो आवर्तकाल होता है उस पर घात दो होता है। कुल मिला के ये कहने का मतलब है। अब इसको मौखिक सॉल्व करते हैं, ज़्यादा लिखेंगे नहीं। तो ये हमारी पहली दूरी है, इस पर घात तीन करेंगे तो दस की, दस की पावर ग्यारह है। जब तीन बार करेंगे तो ग्यारह प्लस ग्यारह प्लस ग्यारह यानी दस की घात कितना आ जाएगा, तैंतीस आ जाएगा। यहाँ नीचे क्या रहेगा, दस की पावर दस, तो तीन बार करेंगे कितना पावर आएगा, दस की घात कितना आ जाएगा, दस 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 यानी दस की पावर तीन, तीस आएगा। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे, ये तीस है ये तैंतीस है, कैंसिल आउट होगा तो कितना बचेगा, ऊपर आपका एक हज़ार बचेगा और नीचे कितना बचेगा, एक बचेगा। ठीक है, आगे इसको बढ़ाते हैं तो एक हज़ार को सौ और गुणे यहाँ लिख दीजिए दस और नीचे आपका एक है और यहाँ क्या है टी वन स्क्वायर है और यहाँ क्या है टी टू स्क्वायर है। जब इसका वर्गमूल करेंगे तो सौ, ये सौ का वर्गमूल तो दस हो जाएगा, लेकिन दस का वर्गमूल तो आएगा ही नहीं। तो सौ का वर्गमूल दस हुआ और दस का वर्गमूल होता नहीं है तो इसको अंडर रूट के अंदर ही लिखेंगे और नीचे एक लिखेंगे तो आपका यही आंसर आ जाएगा। और ये आंसर कहाँ पर दिया गया है, ये आंसर आपका विकल्प डी में, देखिए ये आज कुछ दिक्कत हो रही है, थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिएगा। ये आपका विकल्प डी में दिया गया है, तो विकल्प डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। कुल मिला के यहाँ पर हम प्रश्नों को सॉल्व नहीं करना चाहते हैं, आप फार्मूला बता दिया गया है, आप आराम से उसको कॉपी पेन लेकर सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो तैरने का नियम होता है वो न्यूटन के किस गति के नियम पर आधारित है? तो बहुत ही आसान प्रश्न है, इसमें गलत तो करना नहीं है। जो तैरने का नियम होता है वो गति के तृतीय नियम पर आधारित है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने 64 नंबर पर। आ, ये देखिए 64 नंबर में भी आपको न्यूमेरिकल ही दिया गया है, यानी कि पिछले जो प्रैक्टिस सेट घटना चक्र के मिल रहे थे उसमें न्यूमेरिकल नहीं था, लेकिन इस प्रैक्टिस सेट में न्यूमेरिकल है और आपके 50 नंबरों में यकीन मानिए 3-4 न्यूमेरिकल के प्रश्न तो आएंगे ही। तो चौंसठ नंबर में चलिए हम लोग फार्मूला का यूज़ करते हैं, पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। एक पिंड 4.0 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से एक सीधी रेखा में विश्रामावस्था, विश्रामावस्था में जब, जब चलता है तो जो u होता है यानी प्रारंभिक वेग होता है वो हमारा जीरो हो जाता है। और त्वरण यहाँ a का मान त्वरण a होता है, a का मान ये वाला आपका दिया गया है और चलना प्रारंभ करता है चार सेकंड, ये t का मान भी आपको चार सेकंड दिया, दे दिया गया है। तो पिंड का वेग आपको निकालना है, तो इसमें फार्मूला कौन सा लगता है, वेग वाला फार्मूला लगा दीजिए, v बराबर होता है कौन सा, u plus A T. U का मान कितना हो गया जीरो, a का मान कित-, कहाँ दिया गया है, a का मान ये आपका दिया गया है और t का मान कितना दिया है, ये चार सेकंड दिया गया है। इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, चार चौक सोलह, सोलह मीटर प्रति सेकंड आपका आंसर आ जाएगा। आप प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं, कैलकुलेशन कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। पैंसठ नंबर के प्रश्न में भी न्यूमेरिकल ही है। दो एम्पियर की धारा 50 ओम प्रतिरोध से एक मिनट तक प्रवाहित होती है, तो प्रतिरोध की कितनी ऊष्मा होगी? तो भैया चलो ऊष्मा का फार्मूला लिखो। ऊष्मा का फार्मूला होता है H बराबर, जो एम्पियर यानी कि आई स्क्वायर और आर और टी, ठीक है। अब इसमें मान रख दीजिए, आई का मान कितना है दो, आई का मान कितना यहाँ पर देखिए दो एम्पियर लिखा ना, तो दो है, दो का वर्ग करेंगे तो चार आएगा। आर का मान कितना दिया है, आर का मान दिया है पचास और ये टी, टी फॉर होता है टाइम, और टाइम का मान कितना दिया है एक मिनट, लेकिन एक नहीं लिखना है, टी का मान रखिएगा साठ, क्योंकि सारी चीज़ें सेकंड में होती हैं, तो टी का मान रखना एक मिनट में साठ सेकंड होता है, साठ रखना है, आर का मान पचास रखना है और आई का मान दो रखना है। इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आपका आंसर कहाँ पर दिया गया है पैंसठ नंबर के प्रश्न में, तो पैंसठ नंबर के प्रश्न में तो इसमें आंसर ही नहीं दिया गया है, आपका आंसर आएगा वन टू, ट्रिपल जीरो, इतना जूल आपका आंसर आएगा। ये क-, कहाँ पर है, ये कहीं नहीं है, तो कुल मिला के आपका कौन सा विकल्प सही होना चाहिए, आपका ये डी वाला विकल्प सही होना चाहिए। चलिए छाछठ नंबर पर बढ़ते हैं। छाछठ नंबर पर पढ़ लेते हैं। एक इलेक्ट्रॉन जो पाँच दशमलव, अ, दस की पावर फोर मीटर प्रति सेकंड के वेग से गतिशील है, ये यू का मान है, प्रारंभिक वेग यू का मान है। एक वैद्युत क्षेत्र में प्रवेश करके दस की घात पंद्रह मीटर प्रति, अ, सेकंड स्क्वायर, यानी कि ये स्क्वायर लगा ना, ये त्वरण का मान है, ठीक है, ये त्वरण लिखा भी है। प्रारंभिक गति की दिशा में प्राप्त करता है, कितने समय में इलेक्ट्रॉन का वेग उसके प्रारंभिक वेग से दोगुना हो जाएगा? प्रारंभिक वेग दोगुना हो जाएगा, यानी अंतिम वेग जो होता है वो भी है और अंतिम जो है वो प्रारंभिक के दोगुना है, तो ये कितना हो जाएगा, v का मान हो जाएगा दस, दस की पावर पाँच का दोगुना कर दीजिए, ये पाँच है ना, पाँच का दोगुना करिए दस, और दस की दस गुणे दस की घात चार, तो कुल मिला के यहाँ पर हम सीधा सीधा लिख देते हैं दस की घात पाँच, ठीक है। ये किसका मान है, v का। थोड़ा ध्यान से रखिएगा, आप कॉपी पेन लेके लिखते चलिए क्योंकि यहाँ पर बार बार मिटाना पड़ता है। तो ये v का मान हो गया दस की घात पाँच हो गया, ठीक है, दोगुना करने पर प्राप्त, ये पहले वाले का दोगुना करने पर इतने समय में इलेक्ट्रॉन कितनी दूरी तय करेगा, तो सबसे पहले हमें समय निकालना पड़ेगा। अब देखिए सब आपको पता है, ये त्वरण का मान है, v का मान आप निकाल चुके हैं, ये a का मान है। तो पहले वाला, एक मिनट, कभी-कभी ज़्यादा बोलने से भी आ, गला बैठ जाता है। तो पहले आप क्या करेंगे, v बराबर u plus A T, ये फार्मूला लगाएंगे। इसमें v का मान निकाल लिया आपने, u का मान ये दिया है, a का मान, त्वरण का मान ये दिया है, t आप यहाँ से निकाल लेंगे। तो t इस फार्मूले से निकाल लीजिएगा। जब t यहाँ से निकल आएगा तो हमें कौन सा फार्मूला लगाना है, हमें निकालना क्या है, दूरी। और दूरी का फार्मूला कौन सा होता है भैया, दूरी का फार्मूला होता है s बराबर u t, U T plus के हाफ ए टी स्क्वायर। ये होता है हमारे दूरी का फार्मूला। इसमें u का मान आपको पता है, t आप निकाल चुके हैं, a का मान आपको पता है, t आप निकाल चुके हैं। ये फार्मूला लगाएंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। और कौन सा विकल्प सी रहेगा, विकल्प सी आपका बिल्कुल सही रहेगा। यानी कि हम सॉल्व नहीं कर रहे हैं, सॉल्व आपको करना है, मेहनत आपको करना है, एग्जाम आपको क्वालिफाई करना है। तो करिए मेहनत और पेन उठाइए और इसे सॉल्व करिए। तीसरा विकल्प आपका सही रहेगा। जिस तरीके से बताया है उसी तरीके से आपको सॉल्व कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। किरचॉफ का नियम किस पर लागू होता है, 67 नंबर में पूछ रहा है कि किरचॉफ का जो नियम है वो किस पर लागू होता है। तो भैया एसी और डीसी दोनों पर लागू होता है। विकल्प सी हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। फटाफट अपने आगे के प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। मानव के शरीर में पाए जाने वाला सबसे अधिक तत्व कौन सा है? तो कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है मानव शरीर में? तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए ऑक्सीजन आपका विकल्प सही रहेगा। कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो ये तो बच्चों वाला प्रश्न है। कमरे के ताप पर जो द्रव अवस्था में पाया जाता है वो पारा पाया जाता है। ठीक है, सबसे हल्की धातु कौन सी है? तो सबसे हल्की धातु सबको पता होना चाहिए लिथियम होना, सॉरी लिथियम है आपका विकल्प सी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। निलंबन में विलेय के कणों का आकार कितना होता है? तो विलेय के कणों का आकार निलंबन में कितना होता है? इकहत्तर नंबर प्रश्न के लिए दस के पावर माइनस थ्री से दस की पावर माइनस फोर सेंटीमीटर के बीच में होता है। पहला वाला विकल्प आपका ये बिल्कुल सही रहेगा। फटाफट विकल्पों को पढ़ते जाइए और फटाफट आंसर बताते जाइए। बहत्तर नंबर में है प्लांक नियतांक, जिसको हम एच से रिप्रेजेंट करते हैं, और ऊर्जा में क्या संबंध होता है?
तो भैया कौन सा संबंध होता है? तो आपका यहाँ पर पहला वाला विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। ये जो आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं ये थोड़ा हाई लेवल का है। इससे पहले जो आप लोगों ने घटना चक्र के प्रैक्टिस सेट सॉल्व किए हैं उससे थोड़ा सा लेवल डिफ़िकल्ट है, लेकिन हमें अपनी परीक्षा के लिए सभी प्रकार के प्रश्नों के लिए तैयार रहना चाहिए। किसी भी प्रकार का प्रश्न आ सकता है। हाई लेवल का आएगा तो मेरिट कम जाएगी, लो लेवल के क्वेश्चन आएंगे तो मेरिट ज़्यादा जाएगी। तो उससे आपको परेशान नहीं होना है किस प्रकार के प्रश्न आएंगे। जैसा भी आएगा हम सॉल्व करेंगे और एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे। तिहत्तर नंबर में कह रहा है, एक मिनट, ये बार बार आज थोड़ी सी गलतियां हो रही हैं। तिहत्तर नंबर में कह रहा है एस उपकोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो एस जो उपकोष है उसमें इलेक्ट्रॉनों की जो अधिकतम संख्या हो सकती है, आपका विकल्प सी दो बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। टू पी की पावर सिक्स में उपस्थित प्रथम इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्याएं क्या होती हैं? तो क्या होती है भैया? तो प्रथम जो चारों क्वांटम संख्याएं होती हैं वो आपका पहला वाला विकल्प एन की वैल्यू दो, एल की वैल्यू वन, एम की वैल्यू हाफ और एस की वैल्यू हाफ वन बाई टू, यानी कि आपका पहला वाला विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। डिटेल में इसको पढ़ लीजिएगा अपने बुक से। पचहत्तर नंबर पर चलते हैं। निम्न में से कौन सह संयोजी बंध से नहीं जुड़े हुए हैं? ये आपके चार यौगिक हैं, इनमें से किसमें सह संयोजी बंध नहीं बना है? तो यहाँ पर आपका विकल्प सह संयोजी बंध को डिटेल में पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर आपका विकल्प डी एन टू ओ बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन लवण द्विक लवण यानी कि डबल सॉल्ट है? तो द्विक लवण कौन सा है? द्विक लवण होता है फिटकरी, और फिटकरी का फार्मूला कहाँ पर है भैया? फिटकरी का फार्मूला है यहाँ पर, विकल्प डी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। सतहत्तर नंबर पर चलते हैं। लाल सिंदूर का रासायनिक नाम क्या होता है? तो क्या होता है भैया? आपका कौन सा विकल्प सही होगा? आपका सी वाला विकल्प सही होगा, ट्राइप्लम्बिक टेट्रोक्साइड, विकल्प सी यहाँ पर बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सा बर्ड फ्लू का कारण है? तो बर्ड फ्लू किसके कारण होता है? तो वहाँ पर H five N O N one ये आपका पहला वाला विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। निम्न में से किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं? तो कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? सबको पता है माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। फटाफट आंसर दीजिए, ज़्यादा देर नहीं लगाना है। निम्न में से किसको लाल रक्त कोशिकाओं की कब्रगाह कहा जाता है? तो लाल रक्त कोशिकाएं कहाँ जाकर नष्ट हो जाती हैं जिसके कारण उस अंग को लाल रक्त कोशिकाओं के कब्रगाह कहा जाता है? तो उस अंग का नाम है यकृत। पहला विकल्प आपका बिल्कुल सही है। मानव शरीर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्र जोड़ों की संख्या कितनी होती है? तो ये बच्चों वाला प्रश्न यहाँ पर आ गया है। ऐसे कुछ प्रश्न बहुत ही आसान मिलेंगे, कुछ प्रश्न बहुत ही दिक्कत वाले मिलेंगे। तेईस जोड़ी होती हैं। तीसरा वाला विकल्प यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न में क्या करना है भैया आपको, कौन सा युग्म सही सुमेलित है? अच्छा, ये ए बी सी डी चार विकल्प हैं, इनमें से कौन सा जोड़ा सही है वही बताना है। एक ही सही है, बाकी सब गलत हैं। तो विटामिन बी टू, आप बयासी नंबर में जो बी वाला विकल्प है उसको देखिए, विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं, ये वाला विकल्प हमारा बिल्कुल सही है, बाकी सब यहाँ पर जोड़े गलत दिए गए हैं। गेहूं से रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला जो पदार्थ होता है वो कौन सा है? तो गेहूं से रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ कौन सा होता है? उसका नाम है ग्लूटेन। पहला वाला विकल्प बिल्कुल सही है। आगे बढ़िए, निम्नलिखित विटामिन विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है? तो स्वप्न का विटामिन किसे कहते हैं? हम्म, 84 नंबर में आपका सी वाला जो विकल्प है विटामिन बी सिक्स, ये आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से जो यौगिकों यौगिकों के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? तो सहायक आहार कारक किस यौगिक के समूह को कहा जाता है? और उसका नाम है विटामिन। आपका डी वाला विकल्प पचासी नंबर में बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसके उपापचयी प्रक्रम से अधिकतम ऊर्जा मिलती है? तो चपाचपाई नहीं है, उपापचयी लिखा है कि प्रक्रम से अधिकतम ऊर्जा कहाँ से मिलती है। तो बहुत सारी मिसप्रिंट हो जाती हैं किताबों में। आपको यहाँ पर छियासी नंबर में कंफ्यूज तो होना नहीं है, कार्बोहाइड्रेट्स और वसा में से कोई एक आंसर आपका सही होगा और सही कौन सा होगा? आपका वसा सही रहेगा, विकल्प बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। भोजन का एक प्रमुख अंग कौन सा है? तो ये सारे भोजन के अंग दिए गए हैं विकल्पों में, लेकिन एक प्रमुख, सबसे प्रमुख कौन सा है दिए गए विकल्पों में से? तो वो आपका सी वाला विकल्प कार्बोहाइड्रेट्स है। आगे बढ़ते हैं। मानव के बाल और नख, नख मतलब होता है नाखून, में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो बालों और नाखूनों में कौन सा प्रोटीन होता है भैया? आपका क्रिएटिन होता है। विकल्प जो बी वाला है वो आपका बिल्कुल सही है। 89 नंबर पर चलते हैं। इसमें क्या करना भैया, इसमें आपको जोड़ा मिलाना है। तो पहले हम लोग जोड़ा मिला लेते हैं, बाद में विकल्पों को देखते हैं। रतौंधी किस विटामिन के कारण होता है, किस विटामिन की कमी से होता है? तो सबको पता है विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। रिकेट्स किसकी कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से होता है। स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होता है और बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है। तो आपका जो जोड़ा बन रहा है वो चार एक दो तीन का हमारा क्रम बन रहा है और चार एक दो तीन आपके विकल्प सी में दिया गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रोटीन का मुख्य तत्व कौन सा होता है?
तो प्रोटीन का मुख्य तत्व कौन सा होता है? प्रोटीन का मुख्य तत्व होता है नाइट्रोजन। विकल्प बी यहाँ पर आपका दिए गए विकल्पों में बिल्कुल सही है। इलायोप्लास्ट किसका संग्रहण करता है? तो इलायोप्लास्ट जो है किसको इकट्ठा करता है? ये वसा को इकट्ठा करता है। विकल्प सी आपका बिल्कुल सही है। रतौंधी किसकी कमी से होता है? अभी अभी आपने ऊपर पढ़ा है, रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है। आगे बढ़ते हैं, फलों तथा सब्जियों में मोम के घोल का उपयोग किया जाता है। तो फलों और सब्जियों के लिए हम लोग मोम के घोल का उपयोग करते हैं, जिससे और क्यों करते हैं यही आपको बताना है, जिससे हम लोग उसको अधिक समय तक सुरक्षित रख सकते हैं। यानी कि कौन सा विकल्प सही होगा? विकल्प बी आपका बिल्कुल सही रहेगा। भारी जल क्या होता है? तो भारी जल को हम लोग जो परमाणु रिएक्टर होते हैं उसमें मंदक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। विकल्प बी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, प्रतिशतता के आधार पर वायुमंडल में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस कौन सी है? यानी कि ये सारे प्रश्न तो आप कक्षा तीन और चार से भी पढ़ रहे होंगे। पंचानवे नंबर में नाइट्रोजन हमारा बिल्कुल सही रहेगा, कोई इसमें दिक्कत होने की बात नहीं है। एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा जाता है, इसका जल में भार क्या होगा? जब जल में डुबोएंगे तो भार क्या होगा? तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने आर्किमिडीज़ के सिद्धांत में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा होगा। यहाँ पर भार हमारा शून्य होगा, पहला वाला विकल्प हमारा बिल्कुल सही रहेगा। 97 नंबर पर चलते हैं। अम्ल वर्षा के बारे में आप सभी लोग जानते हैं, आपको बताना है अम्ल वर्षा का क्या कारण है। तो अम्ल वर्षा नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है। विकल्प डी यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है। 98 नंबर में बताना है कि हास्य गैस कौन सी है, जिसको हम लोग लॉफिंग गैस के नाम से जानते हैं। तो लॉफिंग गैस किसे कहते हैं? नाइट्रस ऑक्साइड को कहते हैं। विकल्प सी यहाँ पर सही रहेगा। और आगे बढ़ते हैं 99 नंबर पर, निम्नलिखित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उत्पादन में किया जाता है? तो विस्फोटक के उत्पादन में किसका प्रयोग करते हैं? ग्लिसरॉल का प्रयोग करते हैं। पहला वाला विकल्प बिल्कुल सही है। और आज के अपने आखिरी प्रश्न पर चलते हैं। ट्यूमर संसूचित करने में प्रयुक्त रेडियो एक्टिव जो समस्थानिक है वो कौन सा है? यानी ऐसा कौन सा रेडियो एक्टिव पदार्थ है जिसका हम लोग ट्यूमर के इलाज में उपयोग करते हैं? तो 100 नंबर में कौन सा विकल्प सही होगा? वो आर्सेनिक है, आर्सेनिक 74 आपका ये जो समस्थानिक है इसका प्रयोग हम लोग ट्यूमर के इलाज में करते हैं। पहला वाला विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। तो आज का प्रैक्टिस सेट बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मज़ेदार प्रैक्टिस सेट था। इसमें आपको न्यूमेरिकल भी मिले हैं और अच्छे अच्छे प्रश्न भी मिले हैं। इस प्रैक्टिस सेट में जो कि हम लोगों ने 50 प्रश्नों को सॉल्व किया है, इसमें से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और इसके अलावा यदि आपके कोई मित्र जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं अथवा यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो उन्हें इस जो चैनल का लिंक है वो शेयर कर दीजिएगा, जिससे हम लोग भी एक धीरे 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 करके एक बड़ा यूट्यूब चैनल बन सके। आप सभी लोगों का सहयोग बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।